नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर माथुर, मोटिवेशनल स्पीकर, आप सभी लोगों का Digi Nurture के इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आजकल एक प्रॉब्लम जो शायद हर एक बच्चे को है और वो है कि कोई बच्चा स्ट्रेस में है, किसी को हेडेक हो रहा है, किसी की आई साइट वीक है, किसी को बीपी किसी का बढ़ा हुआ है, किसी को शुगर की बीमारी हो गई है। ये सारी चीज़ों के फैक्टर्स कई सारे हो सकते हैं, लेकिन शायद एक इसकी मुख्य वजह सेलफ़ोन हो सकता है। मैक्सिमम बच्चे आजकल अपना जो क्वालिटी टाइम होता है, मैक्सिमम टाइम सेलफ़ोन के ऊपर स्पेंड करते हैं। वो या तो लैपटॉप के ऊपर पढ़ाई कर रहे होते हैं या सेलफ़ोन पर कुछ ना कुछ सर्च कर रहे होते हैं और पढ़ते हैं। उसके बाद अगर उनको फ्री टाइम मिलता है और वो अपने उस टाइम को किसी एक चीज़ में यूटिलाइज़ करना चाहते हैं तो वो भी उनका ये एक हॉबी टाइम होता है, वो भी उनका सेलफ़ोन पर जाता है, जिसमें वो अपनी सोशल नेटवर्किंग साइट में अपने फ्रेंड्स के साथ बात करते हैं, कुछ गेम्स खेलते हैं। तो उनका जो मैक्सिमम टाइम है मॉर्निंग से लेकर के और शायद रात तक का, वो सेलफ़ोन के ऊपर जाता है। अब तो अक्सर ऐसा देखा गया है कि लोग घड़ी भी नहीं बांधते हैं और सेलफ़ोन का यूज़ करते हैं ये देखने के लिए कि टाइम कितना हुआ है। धीरे धीरे इस सेलफ़ोन की वजह से कई सारी प्रॉब्लम्स हमारे बच्चों के अंदर आ रही हैं और कई सारी ऐसी चीज़ें जो शायद हम लोग को नहीं दिखती हैं और वो शायद ये हो सकती हैं कि जो बच्चों के सोशल रिलेशन है वो बहुत अच्छा नहीं है, जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो बच्चे बहुत अच्छी तरह नहीं समझते हैं। और उसकी वजह ये है कि ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा टाइम हम लोगों ने सेलफ़ोन को दे दिया है। शायद कहीं ना कहीं मजबूरी है, लेकिन ट्राई किया जा सकता है कि हम लोग कुछ पार्ट सेलफ़ोन से दूर हटें और दूर हट करके अपने बच्चों को दें जिस पे वो फील्ड के ऊपर जाएं, फील्ड के ऊपर जा कर के वो गेम्स खेलें। ऐसा ज़रूर होगा कि जब बच्चा पढ़ाई कर रहा होगा तो सेलफ़ोन के पास होगा, लेकिन गेम खेलने के लिए कोशिश करें कि अपने बच्चे को अवेयर करें, उसको मोटिवेट करें कि वो फील्ड के ऊपर जाए। फील्ड के ऊपर जाए, वो किसी भी टाइप का कोई भी खेल खेले, वो चाहे योगा करे, क्रिकेट खेले, फुटबॉल खेले या वो कोई भी काम करे, लेकिन वो फील्ड के ऊपर करे। उससे उसकी मसल्स अच्छी होंगी, उसकी एक्सरसाइज होगी, उसका सोशल रिलेशन बनेगा। देखिए, फील्ड हम लोगों को जीतना और हारना दोनों सिखाता है। ज़रूरी नहीं कि फील्ड के ऊपर हर दिन बच्चा जीतेगा ही जीतेगा, किसी दिन हारेगा और किसी दिन जीतेगा। लाइफ में भी जब वो कभी हारेगा, कभी उसकी लाइफ का कोई फेलियर आएगा तो उसको फेस वो बहुत अच्छी तरीके से कर पाएगा, क्योंकि फील्ड पर उसको ये आदत पड़ी हुई है। वो जब फिजिकली खेल रहा होगा तो उसकी मसल स्ट्रांग होंगी, स्ट्रेस फ्री होगा, कई सारी चीज़ें हैं जो हमको फील्ड देती है, लेकिन उस क्वालिटी टाइम को आजकल सेलफोन ने ले लिया है। तो ऐसा ट्राई करिए कि अपने बच्चे को मोटिवेट करिए कि बच्चा फील्ड के ऊपर जाए। जब फील्ड के ऊपर जाएगा तो बच्चा सोशल होना सीखेगा, एक दूसरों से बात करेगा, उसकी दोस्ती होगी। लेकिन सेलफोन पर वो केवल एक गेम खेल रहा होगा और उस गेम के साथ साथ खेलते खेलते उसकी आई साइट वीक होगी। कोशिश करिए कि अगर घर में आसपास कोई ग्राउंड नहीं है जहाँ पर बच्चा जा पाए तो किसी स्टेडियम में, किसी ऐसी कोचिंग क्लासेस में बच्चे का एडमिशन कराइए कि जा करके, क्योंकि बच्चा आपका फिट है या नहीं है ये आप देख सकते हैं, लेकिन मेंटली फिट है या नहीं है ये आपको नहीं दिखेगा, क्योंकि सुबह से लेकर शाम तक बच्चा केवल पढ़ाई कर रहा है। तो एक ऐसा टाइम होना चाहिए जिसमें बच्चा निकले, घर के बाहर जाए, जा कर के कुछ फ्रेंड से मिले, उनके साथ कुछ बात करे, इससे रिलेशन भी बिल्डअप होगा। बच्चा बहुत कुछ अच्छा अपनी लाइफ में कर लेगा, लेकिन उसके साथ साथ उसको ये सीखना पड़ेगा कि लोगों से वो बात कैसे कर रहा है, उसकी बॉडी लैंग्वेज कैसी, वो बात कैसे करता है, लोगों से वो मिलता कैसे है, और वो तभी सीख पाएगा जब दूसरों से जा कर के उसका इंटरेक्शन होगा, अपने घर के बाहर निकलेगा। तो ट्राई करिए कि इस बिज़ी लाइफ से बच्चे का कुछ समय लीजिए और बच्चा जो सोशल नेटवर्किंग साइट पर है उसमें भी उसके फ्रेंड बनिए। ये देखिए कि उसके फ्रेंड कैसे हैं, वो किससे बात करता है, वो लोग कैसे हैं, ये जानना आपका बहुत ज़रूरी है। जो भी पेरेंट्स हैं उनको इन सारी चीज़ों को जानना बहुत ज़रूरी है। और ट्राई करिए कि बच्चे को मोटिवेट करिए कि बच्चा फील्ड के ऊपर जाए, जिससे उसकी ओवरऑल ग्रूमिंग होगी, बच्चा कुछ सीख पाएगा, कुछ आगे कर पाएगा। उम्मीद करता हूँ कि ये आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा और इसी टाइप के वीडियोस Digi Nurture पे देखने के लिए आप लोग हमसे जुड़े रहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसको लाइक करना ना भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।